Darker at night, cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide.
सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो कई दिनों तक देहरादून में रहने के बाद में आप हमारी हो रही है वापस घर वापसी। तो घर तो जाना ही होता है, चाहे कितनी भी अच्छी जगह चले जाओ, लेकिन वापस अपने घर आना ही होता है। और घर आने के बाद में वापस से लगना है अपने फिर से पुराने रूटीन में। तो आपको मिलेंगे बिल्कुल डिफरेंट, यानी कि पहले ही तरह के जो वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करती थी वो। साथ ही साथ आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ कि जब भी मैं कहीं बाहर से वापस आती हूँ Vacation से, तो उसके बाद मैं अपने घर में क्या-क्या काम करती हूँ या क्या-क्या क्लीनिंग करती हूँ, किस तरीके से क्लीनिंग करती हूँ, ये सभी मैं आज के वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए रास्ते में पड़ी ये नदी, और क्योंकि बारिशें काफ़ी हो रही थी तो इसलिए बहुत पानी भरा हुआ है नदियों में भी, और ये कितनी बड़ी नदी है वो आपको दिखा रही हूँ। तो बहरहाल हम आ गए थे, नाइट तक वापस आ गए थे, और उसके बाद में अगली सुबह से मेरा काम स्टार्ट हो गया। तो यूजुअली कभी भी मैं Vacation पर जब जाती हूँ तो उसके बाद में अगर मैं तीन दिन से ज़्यादा कहीं पर भी जाती हूँ तो उसके बाद में थोड़ी सी घर की एक्स्ट्रा सफाई हो ही जाती है, क्योंकि भले ही घर बंद रहता है लेकिन डस्ट वगैरह आ ही जाती है। तो सबसे पहला काम जो होता है वो होता है मेरा बेडशीट्स चेंज करना। तो बेडशीट्स चेंज करने ज़रूरी होती हैं, क्योंकि देखिए भले ही हमने बेडशीट्स को यूज़ ना किया हो लेकिन डस्ट वगैरह आ जाती है, और साफ़ सुथरी और अच्छी बेडशीट पर फिर अच्छे से नींद भी आ जाती है अगर बेड अच्छे से बना हुआ हो तो। तो आने के बाद में जैसे कि मैंने आपको बताया सबसे पहला काम ये मेरा होता है बेडशीट्स को चेंज करना। तो देखिए एक रूम की मैंने अन्वेषा के रूम की बेडशीट चेंज कर दी थी और दूसरे रूम की भी मैं बेडशीट चेंज कर रही हूँ। अच्छे से बेड बना हुआ होता है, ये डेली के काम होते हैं वैसे तो मेरे, लेकिन कहीं से आते हैं तब भी ये काम ज़रूरी होते हैं। तो देखिए यहाँ पर जितनी भी मेरी बेडशीट हैं वो चेंज कर दूँगी। और आज मैंने मशीन भी लगाई हुई है तो वॉशिंग का काम भी चल रहा है साथ साथ, क्योंकि जो भी कपड़े मैंने मशीन वॉश करने हैं वो मैंने मशीन में लगाए हुए हैं, जो हैंड वॉश करने हैं उनको बाद में वॉश करूँगी, उनको मैंने भिगा करके रखा हुआ है। और चूँकि Vacation से अभी लौट करके आए हैं इसीलिए सब कुछ स्लो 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 मोशन में चल रहा है। तो बस ऐसे ही धीरे धीरे करके काम हो रहा है। मॉर्निंग के सभी काम निपटा करके हस्बैंड को ऑफिस भेजा था, उसके बाद में मैं काम में लग गई। यहाँ पर मैंने झाड़ू लगा दी थी, बेडशीट चेंज कर दी हैं और मशीन लगाई हुई है। अब मैं कर रही हूँ मॉपिंग। जब तक मशीन का टाइम हो जाएगा तब तक मेरी मॉपिंग भी हो जाएगी। तो बस यहाँ पे डस्टिंग मैं बाद में करूँगी, पहले मैंने एक रूम की मॉपिंग कर ली है, उसके बाद मैं आई हूँ किचन में और ये जो काउंटर टॉप पर इतना सारा सामान देख रहे हैं, ये है अचार के डब्बे और बहुत सारा सामान जो कि मैं अपनी ससुराल से लेकर के आई थी, वो किसी और व्लॉग में मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। बहुत अच्छी सी शॉपिंग मैंने की है तो वो मैं आपके साथ में शेयर करूँगी आने वाले वीडियोस में। तो देखिए यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ पर घर की भी डस्टिंग कर दी है। डस्टिंग तो नहीं, सॉरी, मॉपिंग कर दी है। इसके बाद में किचन के बाद में आ गई बारी अपने लिविंग एरिया की। तो लिविंग एरिया में जो सोफ़ा वगैरह है वो मैंने सुबह सुबह में ही सब क्लीन कर दिया था। तो क्योंकि काफ़ी दिन से मैंने सोफ़ा भी क्लीन नहीं किया था तो सुबह में आज सबसे पहले उठ करके ब्रेकफास्ट बनाने के बाद में मैंने आज सोफ़ा ही वैक्यूम क्लीनर की हेल्प से क्लीन किया था। तो इसके ऊपर भी डस्ट वगैरह जम जाती है जब हम डेली रूटीन में इसके ऊपर बैठते हैं। तो पंद्रह बीस दिन में अपने सोफ़ा को भी हमेशा क्लीन कर देना चाहिए, चाहे तो सूखे कपड़े से, साफ़ कपड़े से, चाहे तो किसी ब्रश की हेल्प से या फिर वैक्यूम क्लीनर की हेल्प से। डिपेंड करता है कि हमारा सोफ़ा किस फैब्रिक का है। अब ये चूँकि मेरा सोफ़ा जो है वो वेलवेट का है तो इसीलिए मैंने इसको वैक्यूम से साफ़ कर दिया, क्योंकि अभी नया है तो इतना ज़्यादा गंदा भी नहीं हुआ। तो मॉपिंग करने के बाद में जितने भी कपड़े थे जो मैंने वॉश करने के लिए रखे थे, कुछ कपड़े मैंने रात में ही लगा दिए थे वॉशिंग मशीन में, तो एक राउंड मेरा रात लग गया था, दूसरा राउंड अभी लगा दिया है। और उसके बाद में कुछ कपड़े थे जो मैंने भिगा करके रखे थे तो उनको भी मैं वॉश कर रही हूँ। ये थोड़े डेलिकेटेड से कपड़े होते हैं, डेलिकेट जो कपड़े होते हैं उनको हैंड वॉश करना ही चाहिए, क्योंकि उससे फिर उनका कई कलर ब्लीडिंग करते हैं, तो ये सारी चीज़ें ना हो। तो कपड़े वॉश करने के बाद में मैं हमेशा ही जब भी अपनी Vacation से आती हूँ तो किचन में डेली रूटीन में यूज़ होने वाले जो यूटेंसिल्स होते हैं, चाहे वो कुकवेयर हों चाहे वो सर्ववेयर हों, वो सभी को मैं एक बार अच्छे से क्लीन करती हूँ। और ये सब काम निपटाने के बाद में मैंने नहा लिया है, पूजा कर ली है और इसके बाद में बारी आई अपनी डाइनिंग एरिया को क्लीन करने की। तो डाइनिंग एरिया का भी कवर जो है वो मैं चेंज कर रही हूँ। वैसे तो क्लीन ही था, साफ़ सुथरा ही था, लेकिन फिर भी डस्ट वगैरह आ जाती है और इस पर बैठ कर के हम खाना खाते हैं, तो मैं हमेशा ही क्लीन ज़रूर करती हूँ कहीं वापस से आने के बाद में। कहीं भी जाऊँ, लेकिन अगर मैं तीन चार दिन से ज़्यादा जाती हूँ तो उसके बाद में मैं इसकी अच्छे से क्लीनिंग ज़रूर करती हूँ। तो इसी तरीके से मैंने डाइनिंग टेबल, कॉफ़ी टेबल और घर के अंदर भी सारी जगह डस्टिंग कर दी है और ये चेयर्स के ऊपर भी थोड़ी बहुत डस्ट जम जाती है, तो सारी ही चेयर्स को भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है। अच्छा, ग्लास को क्लीन करने के लिए मैंने ग्लास क्लीनर का यूज़ किया है और चेयर्स को क्लीन करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ नॉर्मल स्पॉन्ज वाइप, जो कि हमें कहीं पर भी आसानी से मिल जाती है, आजकल तो लोकल मार्केट पे भी मिल जाती है, लेकिन अगर आपको ऑनलाइन परचेज़ करनी है तो लिंक एक ही लिंक है मेरे अपने स्टोर का, अमेज़ोन पर दिया है मैंने। मेरे घर में डेली रूटीन में यूज़ होने वाली जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सभी के जो प्रोडक्ट के लिंक हैं वो नीचे आपको एक ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, एक ही लिंक पर क्लिक करने के बाद में। अच्छा, इसके बाद में अब बारी आई घर के अंदर बेडरूम को डस्टिंग करने की। तो बेडरूम की भी मैंने डस्टिंग कर दी है और बेडरूम की डस्टिंग करने के बाद में मैं अभी थोड़ा सा गर्मी यहाँ पर ज़्यादा हो रही है। देहरादून का मौसम तो काफ़ी अच्छा था और बहुत ही ठंडा मौसम था। ठंडा तो इतना नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ वहाँ पर पसीना नहीं आ रहा था क्योंकि इतना ह्यूमिडिटी नहीं थी जितनी कि यहाँ। डस्टिंग के काम से फ्री होने के बाद में अब बारी थी जितने भी मेरे प्लांट्स इंडोर रहते हैं उन सभी को क्लीन करने की, क्योंकि मैं एक हफ़्ते के लिए लगभग इनको ऐसे ही छोड़ कर के गई थी और बाहर नहीं निकाला था इंडोर प्लांट्स को, तो इसीलिए अभी आने के बाद में इनका पानी चेंज करना ज़रूरी था, इनको अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी था। और इसमें जो भी सड़े गले पत्ते या पीले पत्ते होते हैं तो इंडोर प्लांट्स के वो सभी निकाल देते हैं और अच्छे से इनकी रूट्स को क्लीन कर देते हैं तो ये अच्छे हो जाते हैं। इसके बाद में काउंटर टॉप की हर चीज़ को अलग करके, मतलब साफ़ करके अच्छे से क्लीन किया। तो इस तरीके से मैंने क्लीनिंग की और अभी आ गई है बारी खुद की साफ़ सफाई की, यानी कि बहुत पसीना आ गया था तो अभी फेस वॉश कर रही हूँ। और फेस वॉश करने के लिए आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ ममा अर्थ का विटामिन सी फेस वॉश, जो कि
इसमें है हल्दी और विटामिन सी, जो कि आपकी स्किन को ब्राइटन करता है, अनइवन स्किन को इवन करता है और आपके रेडिकल डैमेज को भी ठीक करता है। साथ ही साथ नेचुरल ग्लो देता है और सभी तरह के स्किन टाइप के लिए बहुत ही अच्छा है। जैसे कि आपको सभी को पता है कि ममा अर्थ के प्रोडक्ट जो होते हैं वो बिल्कुल नेचुरल होते हैं और केमिकल फ्री होते हैं। साथ ही साथ इसको आप ख़रीद सकते हैं ममा अर्थ की वेबसाइट से, और अगर आप ख़रीदते हैं ममा अर्थ की वेबसाइट से तो आपको 20% डिस्काउंट मेरा कूपन कोड Anvesha 2021 use करने पर मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप ममा अर्थ की वेबसाइट से कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदते हैं तो आपको आपके ऑर्डर को एक प्लांट के साथ में जॉइन कर दिया जाएगा, यानी कि लिंक कर दिया जाएगा, जिससे कि इनडायरेक्टली भी प्लांट लगाने में, पर्यावरण में अपना सहयोग दे सकते हैं।
जिससे कि आप
अगर प्रोडक्ट की बात करें तो आपको अमेज़ॉन, नायका, और आपको मामाअर्थ की वेबसाइट पर ये मिल जाएगा। इसके अलावा आपको फ्लिपकार्ट पर भी ये प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाएगा। फेस वॉश करने के बाद में मैं मामाअर्थ की ही बाय बाय ब्लेमिश एक फेस क्रीम का यूज़ कर रही हूँ आजकल, जो कि मेरे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रही है। और इस फेस क्रीम के बारे में बता दूँ, इसके अंदर है mulberry extra extract, daisy flower extract और लिकोराइस एक्सट्रैक्ट, जो कि आपकी स्किन को इवन करता है, साथ ही साथ नॉन ग्रीसी है ये प्रोडक्ट और आपके पिगमेंटेशन को रिड्यूस करता है, साथ ही साथ आपके स्पॉट करेक्शन भी करता है। तो यानी कि दाग धब्बे झाइयाँ जो होती हैं उनको कम करने में हेल्प करता है।
ये
प्रोडक्ट न्यू एंड इम्प्रूव्ड है। आपको मामाअर्थ की ऐप के बारे में तो पता ही होगा, अगर नहीं पता तो मैं बता देती हूँ। मैं मामाअर्थ ने एक अपनी ऑफिशियल ऐप भी लॉन्च की है जो कि एंड्रॉयड और आईओएस दोनों के लिए सूटेबल है, तो आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। सभी लिंक्स जो हैं वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप चेक कर लीजिएगा एक बार।
तो ये एक इंडियन ब्रांड है और प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, मतलब कि जितना प्लास्टिक ये यूज़ करते हैं उतना ही रिसाइकल भी करते हैं।
तो बस आज का वीडियो इतना ही था। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल या ज़रा भी अच्छा लगा, कहीं पर भी अच्छा लगा, तो इसको लाइक और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए क्या करना है, बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.